हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए टोमेटो सूप की रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही ईजी है। आपको जब भी सूप पीने का मन हो तो आप इस तरीके से इसको बना के पी सकते हैं, बच्चों को भी पिला सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे फ्रेंड्स तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए टमाटर सूप की रेसिपी शुरू करते हैं। टमाटर का सूप बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए टमाटर। यहाँ पे मैंने लिया है टमाटर, पके हुए टमाटर है, इनको मैंने धुल के और इसको काट लिया है। तो अब मैंने चढ़ा दिया यहाँ पे एक कढ़ाई, उसमें डाल दिया है बटर और गैस को हमें लो फ्लेम पे रखना है। तो अब हम डाल देंगे इसमें तेज़पत्ता, दालचीनी और दो तीन लौंग। तो बस इसको भी हल्का सा हम भून लेंगे, इसकी महक अच्छी सी आ जाए इसमें। तो बस इतना ही हमें भूनना है। और अब हम डाल देंगे इसमें प्याज और लहसुन, दो तीन कली लहसुन डाला है मैंने, तो इनको भी हम भून लेंगे। तो बस प्याज को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। तो अब हम कटे हुए टमाटर डाल देंगे इसमें, जो मैंने टमाटर पहले से काट के रखा था। तो ये देखिए मैंने डाल दिया इसमें, इसको मिक्स कर लेंगे और गैस को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। और अब डाल देंगे इसमें नमक। नमक हमें थोड़ा सा ही डालना है। तो बस इसको भी मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे ढक के चार से पाँच मिनट तक छोड़ देंगे, जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। तो बस हमें इसे ढक के छोड़ देना है। तो चार पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अब हम देख लेते हैं टमाटर को, चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और जो तेज़पत्ता और दालचीनी है इसको हम निकाल लेंगे। तो इसको निकाल लेते हैं और गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है। तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो टमाटर हमारा ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसको एक ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो इसका हमें पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। तो यहाँ देखिए मैंने टमाटर का पेस्ट बना लिया है कुछ इस तरीके से। हमें पानी नहीं डालना था, आप पानी थोड़ा सा डाल भी सकते हैं, तो आधा कप। तो बस अब हम इसे छान लेंगे। तो मैंने एक स्ट्रेनर ले लिया है, तो अब हम इसको छान लेते हैं। तो एक स्पून के सहारे आप इस तरीके से इसको चलाते हुए छान लें। तो इसी तरीके से हमें छान लेना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा बचा हुआ है तो इसको भी हम ले लेते हैं। तो देखिए इसी तरीके से हमें चम्मच से मिलाते हुए छान लेना है। तो इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि उसमें जो टमाटर का पल्प है वो भी निकल जाए। तो बस इसी तरीके से हमने सारे पल्प को छान के निकाल लिया है। तो अब चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस में। तो अब मैंने यहाँ पे एक पैन चढ़ा दिया है और उसको गरम कर लिया है। अब मैं उसमें डाल दूँगी टमाटर का पेस्ट। तो देखिए यहाँ पे इसको चला लेते हैं और डाल देंगे इसमें थोड़ा सा पानी, एक से डेढ़ कप। तो इसको भी मिला लेते हैं। तो गैस को मीडियम फ्लेम पे रखें और अब डाल देंगे इसमें नमक। मैंने पहले भी थोड़ा सा नमक डाला था और थोड़ा सा मैंने और बढ़ा दिया है, टमाटर खट्टा होता है। और थोड़ा सा मैंने चीनी डाला है, आधा चम्मच, उससे भी इसका टेस्ट अच्छा आएगा। और बस मैंने इसमें काली मिर्च पाउडर डाल दिया है।
तो अब मैंने यहाँ पे आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर ले लिया है और उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसका घोल बना लिया है। तो हमें इसमें टमाटर के पेस्ट में दो तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर का घोल डाल देना है, इससे सूप की थिकनेस अच्छी हो जाएगी। तो इसको दो मिनट तक ऐसे पका लें और मीडियम फ्लेम पे। तो बस ये हमारा सूप बन के तैयार हो चुका है। तो ये देखिए ठीक हो चुका है। तो अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसको सर्व कर लेंगे। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। सर्दियों के दिनों में भी ये बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है सूप, और गर्मियों के दिनों में बच्चों को आप बना के दे सकते हैं। इससे बच्चों में खून की कमी नहीं होती है और बच्चे बहुत ही पसंद से इसको पीते भी हैं। तो आप इस tomato soup की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी फ्रेंड्स तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक अगले नई रेसिपी के साथ।